हेलो एब्रिवन वेलकम बैक तो माई चैनल दुस्तों स्वाधत करतों मैं आप सभी का अपने यूटूब के चैनल के उपर दोस्तों जिसका नाम है लेट्सकेट वेल्थ और दोस्तों चैनल का मकसद आप जानते हैं केवल हो केवल वेल्थ क्रियेशन के लिए यहां पर वीड प्राइस मिल रही है और रिटन के मामले में दोस्तों पैसा इतना बड़ा बनाया है मतलब एक लाग को दो करोन के लगबक कर दिया दस साल में तो बहुत इशानदर कंपनी है अच्छा पैसा बना सकती है आंगे फर्दर भी क्योंकि रिवल्सल अच्छा कासा उसमें होता द इसने पहले भी बना के दी थी आंगे भी बना के दे सकता है दोस्तों तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं आर्टिकल के ऊपर ठोड़ा फोकस कीजेगा कि ऐसा दिगज स्टॉक जिसने दस साल में एक लाग को कर दिया है दो करोन अभी बहुत सस्ता मिल दा है ले लो गिराव लेना नहीं लेना आपके ऊपर है दोस्तों मेरा मकसद आपको इन्फॉर्मेशन देना है और जब भी इस टॉक आपको अच्छे प्राइज में मिले मत्तब यहां से भी थोड़ा बहुत करेक्टेड मिले तो आप इसे बाई कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में लॉंगर योग सुरुवात करना चाहूंगा मैं अज दिगज कंपनी के रिटन की प्रोफाइल के साथ आज के दिन दोस्तों 4.78% की तेजी है एक वीक में 7.61% की तेजी महीने भर में 13.72% चल चुका है यह स्टॉक तीन महीने में लगबग 3% का मूव छै महीने में दोस्तों पौने 2% नीचे रहा है एक साल में 33 औसे 34% के रिटन है दो साल की अगर आप बात करें तो 45% से अधिक रिटन तीन साल में दूस्तों साड़े 32% के आसपास के रिटन निगेटिव में चार साल में 71% के रिटन पास साल में 235% के रिटन लगाता है जैसा मैंने आपको उता है कि दूस्तों 5-6 साल में ये स्टॉक बिल्कुल भी मूव नहीं किया है और 10 साल के रिटन 19,743% तो लगभग 119 गुने से भी ज्यादा तो मतलब एक लाग को लगभग 2 क्रोण के आसपास करने की कोर्सिस की है तो बहुत ही उन्दा कंपनियों में से एक कंपनी है दोस्तों अच्छा खासा पैसा इसने बना के दिया है और अभी टेजी इस दुबारा बंती दिखाई दे रही है और आप देख सकते हैं एक महीने में लगभग 13% से भी ज्यादा का मूव दे चुका है तो यह हो सकता है यह तेजी आगे और एक्सेंड हो जाए होगी या नहीं होगी पर आप इस टॉक को अपनी नजर में रख सकते हैं अगर आपको लगता है कि इसको बाई करना चाहिए थोड़ी बोड़ी काउन्टिटी तो आप लेकर रख सकते हैं दोस्तर से अपने पोर्टफोलियो में तो दोस्तों आ चुके हैं स्टॉक के हम डीटेल के ऊपर तो आप आप यहां पर देखिए सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता है स्टॉक का जो पी वैल्यूएशन मात्र 25 चल ला है जबकि इसके सेक्टर का पी है दोस्तों करीब करीब साड़े 33 तो मतलब अपने सेक्टर से अभी भी यह सबस्ता है पांच सो अथारा रुपए पर आज हाई कि आप बात करें 587 रुपीस का हाई है दोस्तों 52वीक हाई लोग कि अगर आप बात करें तो करीब 380 रूपए का 52 लो है यदि आप बात करें इसके कामकाज की तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं आज जो डिलावरी उठाई गई है यह दोस्तों टीन वे तक का डाटा है यहाँ पे आप देख सकते करीब 31,88,346 सेर पे कामकाज हुआ जिसमें डिलावरी के तौर पे 7,3685 सेर को उठा लिया गया है भी अपने सेक्टर के वैलुएशन से भी सस्टे वैलुएशन पर अबेलिबल है कौन सी यह अपको बस बताने वाला हूं साती आपको सेर होलिंग पैटन भी दिखाओंगा कौन सी है यह दिगज कंपनी तो दोस्तों कंपनी का नाम आपके सामने आ चुका है यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ अवंती फीड लिम्टेट के स्टॉक की दोस्तों मल्टी बैगर रिटन प्रोवाइड करने वाली दिखकच कमपनी है दोस्तों अगर दस साल के रिटन का टॉप 10 के लिस्स चेक करेंगे तो अवंती फीड का नाम तो दोस्तों टॉप 5 के अंदर आएगा और फूड प्रोसेसिंग के बिजनेस में है श्रिम्प के लिए दोस्तों मतलब सी फूड होता है श्रिम्प उसके लिए ये खानेक पीने की चीज़े बनाती मतलब फूडिंग का काम है इनका और दरी 515 रूपय पे जाके क्लोज हुआ है पांच परसेंट की तेजी देखने को म ओपनिंग 490 पे 5536 का हाई और 490 दिन का लो मतलब जहां पे खुला वहीं उसका लो था जो की प्रीवेस दिन का क्लोजिंग था इसलिए स्टॉक में अच्छी कासी मजबूती भी देखने को मिली यह दि हम और इसके फर्दर डीटेल देखें तो जैसा मैंने आपको बताया क कि अभी यह सस्ता चल ला है यहां पर आप 34 परसेंट का रिटन दे सकते हैं फूट प्रोडेक्ट के अंदर है करीब 6800 एकॉन की मार्केट कैप तो मिड कैप कैटागरी का है दोस्तों पी वैल्यूशन अभी अड्जेस्ट नहीं हुआ यह थोड़ी दिर में अड्जेस्ट ह होती है दोस्तों पर आपके नजर में जरूर होना चाहिए एक बार में आपको इसका सेरोल्डिंग पैटन भी दिखा देता हूं तो प्रमोटर की होल्डिंग करीब 43.69 परसेंट की है नौन इंस्टिटुशन वेस्टर करीब इसमें 32.81 परसेंट ऐफाई आई की बहुत ही बैतरीन होल्डिंग है दोस्तों 17.65 परसेंट म्यूचल फंड की होल्डिंग भी 3 परसेंट और डियाई की होल्डिंग 2.85 परसेंट तो अबंती फीड ने दोस्तों गजब के रेटन प्रवाइड किये हैं स्टॉक को आप नजर में रख सकते हैं लॉंग टम में बड़े रे